कैसे हैं आप लोग मॉम और बीडी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज कर जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ इसमें मैं आपको बताऊंगी कि अगर बच्चा बैट से गिर जाए तो मैं क्या करना चाहिए क्यों कि जो टॉपिक जिस टॉपिक में आपसे बात क यह सब की लाइफ में एक वर ज़रूर हुआ होगा मुट की पेरेंस जितनी भी होते हैं सभी के लाइफ में होता ही है बच्चे अकर बैट से सोते सोते गिर जाते हैं तो अगर मैं अपनी बात करूं मैं अपना एक्सपिरेंस आपके साथ शेयर करूं तो कुछ टैम पहला ऐ मैं किचन में थी मुझे पता ही नहीं चला कि मुझे लगा अंदर शायद होंगी उसके साथ मैं किचन में थी सड़ली आवाज आई धं जैसे कुछ चीज गिरिया मैं सब को छोड़के अंदर गई तो बहुत तेज रोनी की आवाज आ था तो मुझे बैट पर कुछ चोटा सा गिर जाता है डर से और भी जादा रोता है विचरण शाए अच्छो उसको देख से कर मज़ए मेरी आइज में भी आंक सुआ गया और मैं रोने लगी किली इसको कितनी जोर के लगी उग फोड़को ऑन बैट से इड़ा थोड़ा हल्का हल्का बैच्चा सुभकता रहता हुए ऐसे गर रही थी और मैं उसको देख देख कर अंदर बहुत अजीफ फील हो था मुझे बहुत आज़ा कि क्यों ऐसे बेबी गर गया और सड़ली एक दो सेगंड के मेरे सबन बार गयते जो उनको लगा कि मैं आ जाओंग अगर आपका बेबी कभी बैट से सोते सोते गिर जाए या इस तरह से कभी बैगा गिर जाता है और गिरने के बाद अगर उसे उल्टी हो जाती है या ब्लड निकल जाए उल्टी हो जाए बेहोश हो जाए बच्चा या फिर बिलकुछ शांत हो जाए कुछ एक्टिविटी समझे, जल्दी से डॉक्टर के पास जाए के दिखाई उसे, क्योंकि ये डेंजरस भी हो सकता है, जैसी हमारे साथ ऐसा हुआ, मैंने डॉक्टर को फोन के, आप में डॉक्टर से बात की, तो उन्हें मुझे सिंटम्स बताए, जो मैंने आपको भी बताए हैं, और उन्हें कहा अगर 24 गंटे तक वेट करोनी तो, अगर 24 गंटे तक अगर बेवी को चीज नहीं होती, वो नॉर्मली बहेव कर रहा है, इट मिंस एवर्चिं इस ओकी, को प्रोलम वाली बात लही है, लेकिन कहते हैं, बेंगा मदर और हम जो पेरेंस होते हैं, तो हम बहुत जादा सोच मे कैसे चुप कराएं, कोई मेजर प्रोलम ना हो जाएं, क्योंकि बच्चे का ध्यान बहुत जाद रखना पड़ता है बच्चों को, अगर बच्चे का ध्यान नहीं रखते हैं, बार बच्चा गेर रहा है, तो सर में चोट से ही उसको लिए प्रोलम हो सकती है, तो, इस माँ ह जादेन के लिए फ़र गया और बच्चे को अगर गया उसके बाद, दस-फंदरह में के बाद मेरी बेटी बिल्क नॉर्मल थी, चुप थी, उसके बाद हमने डॉक्टर को गिजिट करा, दो दिन के बाद, हमने वेट करा वह याई, कोई सिंटम नहीं था, दो दिन बाद हम हमने वेट किया, और डॉक्टर से बाद के डॉक्टर नहीं का कि ऐसी को प्रॉलम वाली बात मिलिया, और इन फ्रैक्टर कहने लागे कि आप कोशिस कीजिए कि बच्चे को बिल्कुल भी अकेला ना चोड़े, और साथ में उन्होंने एक चीज़ और कहीं कि बच्चे जो है तो इसके लाइफ, लाइफ में भी प्रॉलम आ सकते हैं, I hope आपको ये मेरा वीडियो पर इससे काफे अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल लिएगा तो प्लीज अपने बेबिस का ध्यान रखिए और बिल्कुल भी इसको अकेला ना चोड़े, अगर आपको मेरा वीडियो अच् अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा था प्लीज इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि बेबिस से रिलेडिट वीडियो आपके फीचर में टाइम टीटाइम मिलते रहें, मिलती हूं मैं आपसे अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्क